गर्मी हो या सर्दी, किसी भी सीजन में सुकून चाहिए तो लोगों के जुबाम पर सिफे की नाम होता है चाय भाई काम के टेंशन हो यार शाम को दोस्तों के साथ गप पे लड़ाने हो चाय हर एक सिच्वेशन में फिट बैटती है चाय लवर्स को तो चाय पीने का कोई ना कोई बहाना चाहिए लेकिन अगर हम आप से कहें कि एक बकरा है जो रोजाना चाय पीता है या कहें कि बिना चाय पी उस बकरे का दिन पूरा नहीं होता तो शायद आप थोड़ा हसेंगे और इस बात को मजाट में ले लेंगे लेकिन ये कहानी सच है ये किसा मध्धप्रदेश के बुर्हानपूर का है लोकलेटी में बकरा मालिक अब्दुलहमीद से बात की उन्होंने क्या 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 कहा आईए जानते हैं अब्दुलहमीद इस बकरे को चार साल से पाल रहे हैं आसपास के इलाके के सारे लोग इस बकरे को चाय वाला बकरा नाम से जानते हैं अब्दुलहमीद जब भी इस बकरे को बाजार लेकर जाते हैं ना हमेशा Mohamad Yusuf की दुकान से उसे चाई पिलाते हैं और खास बात पता है क्या है जब इस बकरे को घर की चाई पिलाई जाती है तो ये बकरा उसे नहीं पीता लेकिन अगर बाजार जाता है तो Mohamad Yusuf की दुकान की चाई को कभी मिस नहीं करता मुहम्मद यूसुफ इस बारे में क्या कहते हैं आइए जानते हैं है ना ये कहानी बड़ी अजीब और बड़ी अनोखी अगर आपके पास भी ऐसी कहानी है तो हमें 8700-866-3666 पर मेसेज करके जरूर बताएं और ऐसी ही वीडियोस के लिए देखते रहें लोकलेटी